नमस्कार दोस्तों, समुद्र के भीतर दो दशमलव तीन वर्ग मीटर क्षेत्र में फैले हुए एक कृत्रिम द्वीप पर यदि कोई पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाए तो प्रमुखतया दो बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, उस क्षेत्र का संपूर्ण उपयोग तथा पवन ऊर्जा का व्यापक उत्पादन। डच देश नीदरलैंड ने उत्तरी सागर में एक महत्वाकांक्षी विंड पावर प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है। यह इकतीस गीगावाट क्षमता का है। इस विंड फार्म का क्षेत्रफल न्यूयॉर्क शहर के बराबर है। यह यूरोपीय देशों में सबसे ज्यादा क्षमता वाला प्लांट बन चुका है। यह पूर्वी यॉर्कशायर तट के पास स्थित है, जिसे डॉगर बैंक के नाम से भी जाना जाता है। इसे टाइनटेस परियोजना भी कहा जाता है। इस क्षेत्र में पवन चक्कियां स्थापित करने में बहुत मुश्किल आई थी, क्योंकि यह समुद्र के बीचों बीच स्थित है। लेकिन डच लोग प्राचीन काल से ही जलीय निर्माण कार्यों में माहिर थे, इसलिए यह परियोजना इतनी सफल हो पाई है। उत्पादित ऊर्जा को छोटी छोटी केबल्स के द्वारा कन्वर्टर स्टेशंस को भेजा जाता है, जहां से पावर ग्रिड स्टेशन को वे ऊर्जा ट्रांसफर कर दी जाती है। ज्यादा दूरी की केबल्स में पावर लॉस ज्यादा होता है। इस तरह की योजनाओं में सबसे ज्यादा खर्चा अंडर वाटर केबल्स बिछाने और कृत्रिम द्वीप बनाने में होता है। यह एक चुनौती है जिससे निपटने के लिए तकनीक का सहारा लिया जा रहा है। दोस्तों, इस खबर में इतना ही। हर ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।